आज मैं बात करूंगा शोग्रेंज सिंड्रोम नामक ओटो इम्मून बेमारी के बारे में जिसकी जागरुकता फैलाने के लिए हर साथ 20 जुलाई को वर्ल्ड शोग्रेंज डे मनाया जाता है शोग्रेंज सिंड्रोम सबसे आम ओटो इम्मून बेमारियों में से एक होती है देखा गया है कि भारत में हर साल 10 लाग से जाधा मरीज इस बिमारी से प्रभावित होते हैं इसलिए इस बिमारी का जल्दी डागनोसिस करना बहुत जरूरी है ताकि इस बिमारी के होने वाले कॉंप्लिकेशन्स को हम होने से रोक सके शोगरिन सिंड्रोम एक आटो इम्यून बेमारी होती है पहले हम यह जाने कि आटो इम्यून बेमारी का मतलब क्या होता है नॉर्मली हमारा इम्यून सिस्टम हमें विदेशी रोगानों से बचाता है पर आटो इम्म्यून रोग में हमारा इम्म्यून सिस्टम विदेशी रोगानों के प्रती आक्ट करने के बजाए हमारे ही शरीर के विभिन भाग पर हमला करता है जिसकी वज़े से हानी पोचती है शोग्रिन सिंड्रोम एक ऐसी और इम्म्यून बिमारी है जिसमें हमारा इम्म्यून सिस्टम हमारे शरीर के विभिन नमी बनाने वाले ग्लैंड्स यानी ग्रंथियों को असर करती है विशेश रूप से आसू और लार बनाने वाले ग्रंथियों को असर करती है जिसकी वज़े से सूखा मूह और सूखी आके हो जाती है शोग्रिन सिंड्रोम ज्यादा तर 40-60 उमर वाली महिलाओं में पाया जाता है परन्तु ये बच्चों और बाकी उमर की लोगों में भी हो सकता है पूर्शों की तुल्ना में ये रोग महिलाओं में 10 गुना आम होता है शोग्रिन सिंड्रोम एक जनेटिक रोग होता है वैसे इसके अन्य कारण है बार-बार वारिल इंफेक्शन होना और ये रोग महिलाओं में ज्यादा हाव है क्योंकि महिलाओं में इस्टोजिन नामक हॉर्मोन होता है जिसकी वज़े से ये रोग ज़ादा हो सकता है। इस बिमारी के 50% केसिस के कारण दूसरे आटो इम्म्यून रोग हो सकते हैं जैसे की रूमेटर आथरैटिस और ऐसे लिए। शोग्रन सिंड्रोम के मुख्य लक्षण है आखों का सूखापन जिसकी वज़े से आखों में खुजली और जलन होती है और अगर ये बिमारी आगे तक चलती रही तो आखों की रोश्ति भी जा सकती है। मुख का सूखापन जिसकी वज़े से सकत खाना खाने में मुश्किल होती है और इसके लिए हमें बार बार पानी पीना पड़ता है। मुख में कम लार होने की वज़े से लंबे समय तक बोलने में मुश्किल होती है। खाने का स्वाद नहीं रहता और मुझ के infections होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। इसके अन्य लक्षन हैं त्वचा का शुष्क होना, जरूत से ज़्यादा थकान महसूस करना, जोडों में दर्द, सूजन और अक्रन होना, मास पेशियों में दर्द होना, लार बनाने वाली ग्रंथियों का सूजन होना, शरीर पर लाल चकत्ते होना, लंबे समय तक खासी होन ये बिमारी फेफ्र को भी असर कर सकती है, जिसकी वज़े से इंटरस्टीशियल लंग डिजीज हो सकता है, जो की जानलेवा हो सकता है ये रोग दिमाग को भी असर करती है, जिसकी वज़े से लकवा हो सकता है, और डेप्रेशन जैसी मानसिक बिमारी भी हो सकती है ये रोग शरीर की नसर को भी असर करता है जिसकी वज़े से हाथ और पेरों में सुनपन हो सकता है कुछ मरीजों में ये रोग गुर्दों को भी असर करता है जिसकी वज़े से पिशाब कम हो सकता है और पूरे शरीर पर सूजन आ सकती है जैसे कि हम जानते हैं कि शुग्रिन सिंड्रोम एक आटो इम्मून बिमारी है इसलिए इसको जड़ से खतम नहीं किया जा सकता परंतु इसके लक्षणों को काफी हद तक रोका जा सकता है और शरीर के विबिन भागों को हानी पहुचाने से बचाया जा सकता है आखों की सुखेपन के लिए आटिफिशन टियर आईड्रॉप्स का इस्तमाल करना चाहिए मूँ और नाग की नमी बढ़ाने के लिए माउट स्प्रेज और नेजल स्प्रे का इस्तमाल करना चाहिए आसू और लार के उत्पादन के लिए दवायों का इस्तमाल करना चाहिए इस बिमारी में इम्यून सिस्टम अती सक्रिय हो जाता है इसलिए इसे शांद करने के लिए इम्यूनो सप्रेशन दवायों का इस्तमाल करना चाहिए अधिक धूल और दूए वाली जगा पर जाने से बचें आखों पर जोर ना पड़ें इसलिए लंबे समय तक एक चीज पर नहीं देखना चाहिए जैसे कि टीवी देखना, किताबे पढ़ना या फोन का इस्तमाल करना धूम्रपान और शराब का सेवन ना करें पौश्टे का हार खाना चाहिए और कम से कम नमक और मीठे का सेवन करें इस रोग के मरीज एक आम जिन्दगी बिता सकते हैं डॉक्टर, परिवार जन और दोस्तों की मदद से इस बिमारी का मुकाबला किया जा सकता है इस बिमारी के साथ सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि इसके लक्षणों को मरीज महत वो नहीं देता और उसे अंदेखा कर देता है जिसकी वज़े से ये बिमारी आगे बढ़ जाती है इसलिए अगर आपको इस बिमारी के लक्षण होते हैं तो उसे अंदेखा ना करें जल्दी जल्द रूमेटलोजिस को दिखाएं क्योंकि जितनी जल्दी इस रोग का पता लगेगा उतना बैतर ही इसका इलाज हो पाएगा धन्यवाद